नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। Telangana में रोजगार को लेकर परेशान युवाओं के लिए अच्छी खबर है। प्रदेश में अब विदेशी कंपनियां भी रोजगार सृजन कर रही हैं, जिससे युवाओं को रोजगार मिलने की उम्मीदें बढ़ गई हैं। Telangana के IT और उद्योग मंत्री केटी रामाराव ने घोषणा की है कि अमेरिका स्थित संगठन प्रोविडेंस हेल्थ सिस्टम जल्द ही हैदराबाद में अपने कर्मचारियों की संख्या को 3 गुना कर देगा। 1000 लोगों से प्रोविडेंस हेल्थ सिस्टम्स अब हाल के दिनों में हैदराबाद में 3000 से अधिक लोगों को रोजगार देने में सक्षम होंगे। केटीआर ने सोशल मीडिया के जरिए ये ऐलान किया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर इसकी घोषणा की। उन्होंने लिखा कि Telangana के युवाओं के लिए और अच्छी खबर ये बताते हुए खुशी हो रही है कि यूएस स्थित प्रोविडेंस हेल्थ सिस्टम हैदराबाद में अपने कर्मचारियों की संख्या को 1000 से 3000 से अधिक करने के लिए तैयार है। प्रोविडेंस के प्रेसिडेंट और CEO doctor Rod Hochman, CIO BJ Murray और इंडिया टुडे मुरली कृष्णा से आज मुलाकात हुई। आपको बता दें कि यूएस स्थित प्रोविडेंस हेल्थ एंड सर्विसेज एक गैर लाभकारी कैथोलिक हेल्थ केयर सिस्टम है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका में 7 राज्यों में कई अस्पतालों और क्लिनिक का संचालन करती है। प्रोविडेंस ने फरवरी 2020 में भारत में अपना ग्लोबल इनोवेशन सेंटर लॉन्च किया। Centre engineering, modern infrastructure, data intelligence, digital innovation, professional services, cyber सुरक्षा और एप्लीकेशन डेवलपमेंट एंड सपोर्ट पर केंद्रित है। इस पर आप क्या कहना चाहते हैं, ज़रूर हमें कमेंट करके बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।